मेरे प्रिय अधर्सको आज की रुवांचक एपिसोड में आप सभी का हार्दिक स्वागत है प्राचीन रहस्यों के आपरशक छेत्र की खोज करने वाला हमारा यूटूब चैनल थिंकिंग प्रजेक्ट का नाम बदल कर साइको मेंड कर दिया गया है वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर ले और ऐसे ही रुवांचक वीडियो देखने के लिए बिल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिसना हो जाए अब आईए लोटते हैं अपनी कहानी पर कबला जिसे यहूदी रहस्यवात के रूप में भी जाना जाता है एक अध्यात्मिक परंपरा है जो प्राचीन काल से चली आ रही है कबला जादू की उत्पत्ती रहस्य में डूबी हुई है कुछ शोद करता इसकी जड़े आदम और हवा की बाइबल कहानी में रोगते हैं जबकि अन्य का मानना है कि इसकी उत्पत्ती प्राचीन शहर बेविलान में हुई थी सदियों से कबला जादू विश्वासों और प्रथाओं की चटिल प्राणाली के रूप में विक्सित हुआ है इसके अभ्याशकरताओं का लक्ष जीवन और ब्रवान्ड के छिपे अर्थों को समझना है इसकी सक्षाओं ने यहुदी धर्म, इसाई धर्म और इसलाम साइद विबिन धर्मों को प्रवावित किया है इस विडियो में हम कबला जादू के रहस्मई इतियास को गहराई से जानेंगे और इसके प्रमुक्ष धानतों और अनुस्ठानों का पता लगाएंगे तो आराम से बैठे और कबला जादू की रहस्मई दुनिया की इस यात्रा में हमारे साथ शामी दोस्तों कबला जादू जिसे प्रेक्टिकल कबला के नाम से भी जाना जाता है एक प्राचीन यहुदी रहस्मई परमपरा है जो तोरह यहुदियों के पवित्र किताब के छिपे अर्थों को समझने और वेवारिक उद्यश्यों के लिए अपनी दिम्वे ओर्जा का उप्योग करने का प्रियास करती है। यह दर्शन रहस्यवाद और दिम्वे संचार के तत्वों को जोड़ता है। हजारों साल पुराना कबला जादू अध्यात्मिक खोज के लिए एक अनूथा नजरिया प्रदान करता है। कबला जादू के सार को सही माने में समझने के लिए हमें मद यूग में वापस जाना होगा। जहां इसकी जड़े मजबूत हुई। इस समय के दौरान रहस्यमई यहूदी विद्वानों ने वस्तविक्ता के छिपे हुए आयामों की खोच शुरू की और ब्रमांड के रहस्यों को उजागर करने के लिए पवित्र गरंतों की खोच शुरू की। गहन अध्यन और ध्यान के माध्यम से इन कबाली वादियों ने देविय शक्तियों को अनलाग करने की कुझी ढूंडी। कबला जादू विबिन प्रकार की तक्नीकों का उप्योग करता है। जिसमें ध्यान, प्रात्ना, मंत्र और अनुस्ठान शामिल है। जिनका उत्यश आकाशी और उर्जा को प्रसारित करना और वस्तविक्ता के ताने बाने में हेर फेर करना है। कबाली वादियों का मानना था कि तोरा के भीतर बुनी गई दिब्य भाशा को समझ कर वे महौतिक दुनिया को प्रभावित कर सकते हैं। और यहां तक की उच्छ शेत्रों के साथ समवाद भी कर सकते हैं। अब आईए कबला जादू के कुछ दर्चस्प उदारों पर गहौन करें। सबसे प्रसित प्रथाओं में से एक है पगवान के 72 नाम। माला जाता है कि एक्सोडस से प्राप्त ये पवित्र नाम जब केंद्रित इरादे से पढ़े जाते हैं तो उनमें अत्यधिक शक्ती होती है। ऐसा कहा जाता है कि वे अभ्यास करताओं को दिव्यता के विविन पहलों से जोडता है। अध्यात्मिकता, प्रचूरता, सुरक्षा या उप्चार का द्वार खुजता है। एक और दिल्चस्प उधारण है सेफर रजील हमाचाल जिसे रजील दव एंजल की पुष्टक के रूप में भी जाना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इस प्राचीन गरंत में महादूत रजील दवारा प्रदान किया गया ग्यान और ग्यान शामिल है जो ब्रमांड के कामकाज में गहन अंतर दृष्टी प्रदान करता है। दिम्ब प्राणियों को मंत्र मुक्त करने ताबीज बनाने और यहां तक की छीपे हुए खजाने की खोच करने के लिए निर्देश प्रदान करता है। दोस्तों जबकि कबला जादू की उत्पत्ति प्राचीन है इसका प्रभाव अभी भी आधुनिक समय में गूचता है। आज कई व्यक्ति अपने देनिक जीवन में अध्याक्मिक ज्यान और वहवारिक मार्क दर्शन की तलाश में कबला के रहस्यों की खोज में लगे रहते हैं। कई समकालीन अभ्यासकताओं ने व्यक्तिगत परिवर्तन और सशक्षिक करण का मार्ग प्रतान करने के लिए कब्लालवादी आउधारनाओं को अपनाया है। और प्रिय दर्शकों आपके पास कब्ला जादू की मरोना दुनिया की एक छलक है। यहुदी रहस्यवात की गहराईयों से जन्मय यह रहस्यमई परदपराग ज्यान और अध्यात्मिक विकास के चाहने वालों के लिए दिद्ग्यासा और प्रिणना बनी हुई है। हमेशा की तरह हम आपको इन्वेस्टिगेशन करने और सीखने के लिए पुरसाहिद करते हैं। क्योंकि समझ के माध्यम से ही हम अपने भीतर और आसपास मौजूल चीपे हुए छेत्रों को जागत कर सकते हैं। कबला जादू के इतियास की इस मंत्र मुग्द यात्रा में हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद यदि आपने इस एपिसोड का अनंद लिया है तो अधिक दिल्चस्प वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइट शेयर और सब्सक्राइब करना ना बुले। अगली बार तक इन्विस्टिगेट करते रहें, सीखते रहें और युगों के रहस्यों को उजागर करते रहें। जैहिन साथियों।